दोस्तों, मुझे अभी भी आप लोगों के बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं कि मेरा जो Bluetooth है वो काम नहीं कर रहा है या फिर कनेक्ट नहीं हो रहा है या कनेक्ट तो हो जा रहा है लेकिन ऑडियो नहीं आ रहा है ईयरफोन में। इस तरह का बहुत ही समस्या देखने के लिए मिल रहा है दोस्तों। तो इस वीडियो को आप पूरा देखिए, मैं सारा चीज़ का सोल्यूशन बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले आपको करना क्या है दोस्तों कि अपने Bluetooth में आ जाना है और देखना है कि आपका जो है कौन कौन सा डिवाइस पहले से पेयर है। बहुत लोगों का कनेक्ट नहीं होता है तो आपको चेक करना है कि कौन कौन सा डिवाइस पहले से पेयर हुआ है। यदि पहले से पेयर हुआ रहेगा तो आपको करना क्या है, उसको रिमूव कर देना है। रिमूव डिवाइस करके फिर से पेयर करना है, अनपेयर करके फिर से पेयर करना है, ठीक है, तभी कनेक्ट हो जाएगा आपका। दूसरा चीज़ आपको ये चेक करना है कि कहीं आपका एरोप्लेन मोड ऑन तो नहीं है, ठीक है। इसके लिए आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका जो है दिखा देगा एरोप्लेन मोड, देखिए यहाँ पे दिखा देगा। तो आपको देखना है कि एरोप्लेन मोड कहीं ऑन तो नहीं हो गया है। यदि ऑन रहेगा तो इसको आपको ऑफ कर देना है। तीसरा चीज़ आपको ये करना है दोस्तों, इसके लिए आपको करना क्या पड़ेगा कि कंट्रोल पैनल को खोलना है। कंट्रोल पैनल को खोलने के बाद डिवाइस मैनेजर को खोलना है। उसके बाद यहाँ पे आपको चेक करना है कि Bluetooth दिखा रहा है या नहीं। यदि यहाँ पे Bluetooth नहीं दिखाएगा तो आपका जो है दोस्तों Bluetooth काम नहीं करेगा, तो फिर कहीं पर भी Bluetooth आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा। तो सबसे पहले आपको चेक करना है कि यहाँ पे Bluetooth शो कर रहा है या नहीं। नहीं शो करे तो सबसे पहले आप जो है Bluetooth का ड्राइवर इंस्टॉल कर लेंगे, तभी यहाँ पे Bluetooth शो कर देगा। और यदि आपका Bluetooth पहले से शो कर रहा है फिर भी काम नहीं कर रहा है तो आपको करना क्या पड़ेगा कि यहाँ पे जितने भी Bluetooth के ड्राइवर दिखा रहे हैं सभी को आपको करना क्या है, राइट क्लिक करके अपडेट कर देना है। लेकिन आपको अपडेट जो है सर्च ऑटोमेटिकली फॉर डिवाइसेस पे क्लिक, सॉरी डिवाइसेस नहीं ड्राइवर्स पे क्लिक करके नहीं करना है, आपको मैनुअली ड्राइवर को इंस्टॉल करना है। यदि आप सर्च ऑटोमेटिकली करेंगे तो फिर आपका विंडोज यानी कि ऑपरेटिंग सिस्टम अपडेट होना चाहिए, क्योंकि आप सर्च ऑटोमेटिकली करेंगे तो ये जो है ड्राइवर विंडोज यानी कि ऑपरेटिंग सिस्टम से ही उठा लेगा, इसलिए आपका विंडोज ही अपडेट होना चाहिए, नहीं तो फिर आप जो है मैनुअली इंस्टॉल करें। तीन सब के बारे में मेरे चैनल पे Bluetooth वाले प्लेलिस्ट में ऑलरेडी वीडियो पड़े हुए हैं, आप देख सकते हैं कि Bluetooth ड्राइवर को अपडेट कैसे करना, मैनुअली ड्राइवर इंस्टॉल कैसे करना है। जिस भी कंपनी का लैपटॉप रहे या डेस्कटॉप रहे सभी का वीडियो मैंने बना दिया है। तो ये चीज़ आपको करना है कि Bluetooth के ड्राइवर को अपडेट करना है। अपडेट करने के बाद देखना है कि काम कर रहा है या नहीं। यदि ना काम करे तो सीधा सीधी ड्राइवर को आपको करना क्या है, अनइंस्टॉल कर देना है। जितना भी यहाँ पे Bluetooth का दिखा रहा है सभी को आपको हटा देना है, अनइंस्टॉल कर देना है और नया एकदम फ्रेश वाला लेटेस्ट वर्जन वाला आपको करना क्या है, इंटरनेट से डाउनलोड करके इंस्टॉल कर देना। मैनुअली जो है वो इंस्टॉल करना है, ना कि सर्च ऑटोमेटिकली करके, ठीक है। उसके बाद आपको करना क्या है दोस्तों, एक चीज़ और करना है, उसके लिए आपको सेटिंग को खोलना है। सेटिंग को खोलने के बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना है अपडेट एंड सिक्योरिटी में और चेक करना है कि विंडोज़ अपडेट आया हुआ है क्या। यदि विंडोज़ अपडेट आया हुआ रहेगा तो सबसे पहले अपने विंडोज़ को आपको अपडेट कर लेना है। यदि देखिए यहाँ पे आया हुआ है, यदि आप इसको अपडेट नहीं करते हैं तो फिर बहुत बड़ा रीज़न हो जाता है Bluetooth के कनेक्ट नहीं होने का, या फिर Bluetooth शो नहीं करने का, या फिर कनेक्ट हो जाता है फिर भी साउंड नहीं आता। बहुत तरह का समस्या आ जाता है जब हमारा विंडोज़ अपडेट नहीं रहता है। तो सबसे पहले आपको चेक करना है कि विंडोज़ अपडेट है या नहीं। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे इस तरह का सिंबल आ गया है, रेड एरर, ठीक है, बोल रहा है कि आपका विंडोज़ जो है वो अपडेट नहीं है, अपडेट आया हुआ है लेकिन आप अपडेट नहीं किए हैं। तो सबसे पहले आपको करना क्या है कि अपने विंडोज़ को अपडेट कर देना है। Bluetooth का नहीं चलने का सबसे बड़ा रीज़न विंडोज़ अपडेट होता है, इसलिए मैं हर वीडियो में बोलता हूं कि कुछ कीजिए या ना कीजिए, लेकिन विंडोज़ को अपडेट ज़रूर कीजिए, तभी आपका जो है Bluetooth काम करेगा, नहीं तो फिर नहीं करेगा। तो आपको करना क्या है, अपने विंडोज़ को अपडेट कर लेना है। इसके अलावा आपको Bluetooth सपोर्ट सर्विसेज को चेक करना है कि ऑन है या नहीं। इसके लिए आप जो है रन कमांड खोलेंगे और यहाँ पे एक कमांड आप टाइप करेंगे, ये वाला बताते हैं services dot M S C, ये लिख के आप जो है एंटर कर देंगे। जैसे ही आप ये लिख के एंटर करेंगे तो आपके कंप्यूटर का सर्विसेज ओपन हो जाएगा। उसके बाद बताते हैं, खुलने दीजिए, देखिए यहाँ पे खुल गया। उसके बाद आपको Bluetooth ढूंढना है, ठीक है, बी से होगा तो आप जो है Bluetooth को ढूंढिए। देखिए यहाँ पे Bluetooth सपोर्ट सर्विसेज, इसमें आपको क्लिक करना है और चेक कर लेना है कि यहाँ पे सर्च में, सर्च में नहीं स्टेटस टाइप में यहाँ पे ऑटोमेटिक में है या नहीं है। यदि मैनुअल या डिसेबल रहेगा तो आपको ऑटोमेटिक कर देना है, ठीक है, ऑटोमेटिक में कर देना है और अप्लाई करके ओके कर देना है, और कुछ भी नहीं करना है बस। उसके बाद जितना भी Bluetooth से रिलेटेड समस्या रहेगा सारा आपका दूर हो जाएगा। तो मैंने आपको जितना भी तरीका बताया दोस्तों, इन तरीकों को आप जो है कीजिए, आपका Bluetooth का प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगा। यदि नहीं हो रहा है तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि क्या समस्या आ रहा है, ताकि मैं अलग से वीडियो बना के आपको समझा सकूं एकदम डिटेल पूर्वक। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को यहीं पे समाप्त कर देते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। Jai Hind Dosto.